नमस्कार दोस्तों, मबितास्टिप्स ट्रैनल में आपका स्वागत। निपावली के साथ ही ठंड का आगमन हो जाता है, धूप फीकी लगने लगती है नधा बच्चों के नाख सुरसुर करने लगते हैं। ठंड के मौसम में रंग बिरंगे स्वेटर, टोपी पहन कर सभी रंगीन लगने लगते हैं। गरम गरम चाय और दादी की बूर्सी की आनंद का तो क्या कहना। ठंड में धूप से हटने का नधा काम करने का बिल्कुल भी जी नहीं करता। आज इनी से बातों का उलेख करते हुए मैं एक बहुत ही नुरंजक कविता के साथ आई हूँ। उमीद है आप भी इसका अनंद उठाएंगे। तो लाइक करने के साथ सेर भी करें और मेरे आगे की वीडियोज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये कविता है खाओ धूप करो मत काम सूरच को हो गया जुकाम। सुर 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 है नाक बज रही बसता गुर गुर हुका। अजी सोर यह कैसा होता पूछे मुझसे कक्का। हुआ धूप का चक्का जाम सूरच को हो गया जुकाम। मफलर जाका बकसे में से जाकी और रजाई। मुझे दस्तानों को पहनो समझे सूरच भाई। किरने करती हैं आगाम सूरच को हो गया जुकाम। मुझफली जी नाच रही है चाय मगन है होती। दादी जी बोड़ सीले बैटी ओढ़ड़ जाई सोती। खाओ धूप करो मत काम सूरच को हो गया जुकाम। उमीदें ये कवीता आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद। उमीदें आपको sevा स्वरचित्त झाल झाल